आज हम आपको बताएंगे Probability की short trick और वो गजब की ट्रिक जिसमें, जिसको देखकर आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। तो थोड़ा बता दें क्या बताया जाएगा आज के वीडियो में। दो डाइस को जब फेंका जाता है और सवालों में कई बार पूछा जाता है, दो डाइस को फेंका गया, दो पासों को फेंका गया और दोनों पासों को फेंकने पर उनके ऊपर कुछ न कुछ नंबर आते हैं। नंबर यानी अंक, जैसे तीन आ रहा है, दो आ रहा है, यानी कोई ना कोई नंबर आएगा। उसे अंक नंबर कहो या अंक कहो एक ही बात है, डिजिट कहो, अंक कहो या संख्या कहो, नंबर कहो, एक ही बात है। तो दोनों डाइस पर कोई ना कोई नंबर शो होता है। तो आज वाले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जब दो डाइस को फेंका जाता है और दोनों डाइस को फेंकने पर जो दोनों डाइस के ऊपर नंबर आ रहा है वो नंबर का योग इतना आ जाए, इसे क्या Probability, इस टाइप क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए बेटा, दो डाइस को जब भी हम फेंकते हैं तो दोनों डाइस के ऊपर कोई ना कोई डिजिट आता है, यानी कोई नंबर शो हो रहा है, जैसे इसमें एक नंबर शो हो रहा है। यानी बेटा एक चीज ध्यान रखना, और दूसरे डाइस में मान लीजिए क्या हो रहा है, थ्री शो हो रहा है। पहले वाले डाइस में जो अंक दिख रहा है, अंक कहो या संख्या कहो, ठीक है, याद रखना है। और आप बच्चों को बता दें, अंक और अंक का हिंदी में कहा जाता है डिजिट, और संख्या को इंग्लिश में कहा जाता है नंबर। एक ही बात है। जैसे ये है, ये अंक भी है, संख्या है, लेकिन ये आपका क्या है, ये अंक नहीं है। अंक ये एक संख्या का नंबर भी, ये संख्या भी बोल सकते हो, अंक भी बोल सकते हो। इसे केवल संख्या बोलोगे तो हम इसे संख्या भी बोल सकते, चलो संख्या ही बोल दे रहे हैं, ठीक है। तो दोनों डाइस के ऊपर कुछ ना कुछ नंबर शो हो रहा है। तो यहां पर वन आ रहा है, यहां पर थ्री आ रहा है, तो इन दोनों का जोड़ कितना आ रहा है, चार। तो दोनों डाइस को फेंकने पर, तो सवाल का प्रारूप देख लीजिएगा, क्वेश्चन का प्रारूप क्या होता है। जैसे एक प्रश्न दे, समझा दे रहे हैं कि दो पासों को एक साथ फेंका जाता है, हिंदी माध्यम वाले समझे, two dice are thrown simultaneously, दो डाइस को एक साथ फेंका जाता है, दोनों पासों के ऊपर आने वाले अंकों का योग या संख्याओं का योग छह आ जाए, इसकी क्या प्रायिकता है। तो इसकी ट्रिक सीखना है, केवल इस वीडियो में हम ट्रिक बताएंगे, डिटेल में नहीं बताएंगे। दोनों डाइस को फेंकने पर दोनों अंकों का योग छह आ जाए, इसकी क्या Probability, ऐसे सवालों करने के लिए तुरंत आंसर आएगा। देखो इधर आंसर लिख रहे हैं, डायरेक्ट ये लिख रहा है, दोनों डाइस को फेंकने पर कितना आ जाए। अब ये सात से कम अगर होगा, ट्रिक है, और ट्रिक में दो टाइप है, एक तो जब सात से कम आएगा समेशन बोला जाए, जैसे छह आ जाए समेशन, तो आपको करना क्या है, हमेशा डिवाइड में थर्टी सिक्स लिखना है, और इसके अंश में ये जो छह है, अगर ये सात से कम है तो एक कम लिखना है, यानी ये इसका आंसर हो गया। अगर मैंने कहा दो, दोनों डाइस को फेंका जाता है, दोनों डाइस के ऊपर आने वाले जो नंबर हैं उनका योग, उनका सम पांच आ जाए, इसकी क्या Probability है? तो सिंपल है, ऑलवेज डिवाइड में 36 लिखना है और इससे एक कम करना है, यानी चार, चार एक बाद में तो काट के देख ही सकते हो, एक बटे नौ, ये आंसर आ गया। देखो इक्वल टू में आंसर आ गया। दोनों डाइस को फेंकने पर चार आ जाए अंकों का योग, तो ये या संख्याओं का योग, तो क्या होगा, छत्तीस हमेशा लिखोगे। अगर ये जो नंबर लिखा है दोनों का योग जो है अगर वो क्या है छह सात से कम है या सात के बराबर है तो एक कम करना है, तीन बटे छत्तीस काट के देख लेना। तीन आ जाए अंकों का योग तो कितना होगा, दो बटे छत्तीस काट के देख लीजिए। दो आ जाए अंकों का योग कितना होगा बेटा, एक बटे छत्तीस, एक कम कर देना है, एक नहीं आ सकता क्योंकि कोई भी डाइस पर मिनिमम जो सबसे छोटा नंबर वन है उस पर भी वन आएगा, तो समेशन दो से कम कभी नहीं आ सकता, ठीक है, याद रखना है। तो दो डाइस को फेंकने पर कभी भी कहा जाए दोनों डाइस पर जो आने वाले संख्याओं का योग है वो सात से कम कोई भी नंबर लिया जाए तो करना क्या है, ऑलवेज डिवाइड में 36 लिखना है और अंश में हमेशा इसमें एक कम कर देना है, ठीक है ना बेटा। ये संख्याओं का योग कितना है, दोनों डाइस पे जो संख्याओं का योग है पांच आ जाए उसकी Probability क्या होगी, ये आ गया। इस तरीके से आपको ये समझ में आ गया होगा। आइए अगर हम बात करेंगे कि क्या होगा अगर हमने कहा अंकों का योग आठ आ जाए। अब आठ क्या है, सात से बड़ा है, ये सात के बराबर या सात से छोटे के लिए, ठीक है। और सात आ जाए अंकों का योग, ये कितना होगा, ये कितना होगा, एक कम करेंगे छह बटे छत्तीस, क्योंकि सात के बराबर और सात से छोटे के लिए, यानी अंकों का योग अगर हमें दे रहा है सात के बराबर या सात से कम तो तब हम ये ट्रिक लगा सकते हैं। अगर सात से ज्यादा आएगा अंकों का योग या संख्याओं का योग, तो आइए सीखते हैं क्या होगा। इसमें देखिए दूसरे वाले में अगर हमने कहा अंकों का योग दोनों संख्याओं का योग, यानी दोनों डाइस पर जो संख्या आ रही है उनका योग, जैसे ये है एक डाइस पर पांच आ रहा है, मान लीजिए दूसरे डाइस पर थ्री आ रहा है, तो इनका योग कितना होगा इन संख्याओं का, आठ होगा कि नहीं होगा। तो अगर वो सम जो योग है दोनों डाइस को फेंकने पर जो संख्याओं का योग अगर क्या है आठ, मतलब सात के बराबर या सात से ज्यादा आ रहा है, तो क्या करना है, तब ये नहीं करना छत्तीस और ये डिवाइड में सात, गलत हो जाएगा। वो फंडा केवल सात के बराबर या सात से छोटे के लिए। अंकों का योगफल यदि सात के बराबर सात से छोटा है तो जस्ट जो पहले बताया वो लगाना है, लेकिन अगर अंकों का योग सात के बराबर है या सात से ज्यादा है तो ये इसमें क्या करना है, छत्तीस तो हमेशा बटे में लिखना है और इसके अंश में ऐसा लिखना है कि इन दोनों को जोड़ने पे तेरह आ जाए, तो कितना लिखो पांच।
इसकी Probability होगी। अंकों का योगफल नौ आ जाए, इसकी Probability क्या होगी, छत्तीस हमेशा लिखना है, आंसर लिख रहे हैं, और यहां पर ऐसा लिखना है जिसमें इसके साथ इसको जोड़ने पे तेरह आ जाए, चार, बाकी काट के अपना बाद में देख लेना। दस आ जाए अंकों का योगफल तो कितना हो जाएगा, ऐसा छत्तीस हमेशा लिखो, ऐसा अंश में लिखो जिसमें इसके साथ इसको जोड़ने पे तेरह हो जाए, तीन, और अंकों का योगफल ग्यारह आ जाए, इसका क्या है, संख्या या अंक कहो, उस पर माइंड न करना, चाहे इसको आप पांच को चाहे अंक कहो चाहे संख्या कहो, दोनों कह सकते हो, ठीक है। तो ग्यारह आ जाए अंकों का योगफल, ये कितना होगा, दो बटे छत्तीस। बारह आ जाए अंकों का योगफल कितना होगा, एक बटे छत्तीस। मतलब ऐसा लिखना है इन दोनों को जोड़ने पे तेरह, मतलब अगर सात के बराबर सात से ज्यादा होगा तो तब हमेशा बटे में तो छत्तीस रहेगा, अंश में ऐसा लिखना है इसके साथ उसको उसके अंश को जोड़ने पर तेरह आ जाए, और अगर सात से कम है तो अंश में जो जितना चाहिए योग एक कम करके बटे में छत्तीस हमेशा लिखना है। इतनी बात बेटा ध्यान रखनी। एक बच्चे ने कहा सर जब आपने कहा सम सात के बराबर हो तो ये सात पहले वाले ट्रिक से निकालें तो दोनों से आ जाएगा। देखो सात पहली वाली ट्रिक से निकालो तो कितना होगा, छह बटे छत्तीस, एक कम करके, और इस वाली ट्रिक से निकालो क्योंकि ये दोनों को सेटिस्फाई कर रहे, देखो सात और छह तेरह, तो दोनों तरीके से सात आएगा, चाहे वो आप तेरह करके करो चाहे एक कम करके करो, लेकिन सात से कम होगा तो वो पहले ट्रिक से और सात से कम होगा वो दूसरे टेक्निक से निकालना है। तो इस तरीके से आपको याद, कभी ऐसा नहीं पूछेगा अंकों का योगफल तेरह आ जाए, तेरह कभी आ ही नहीं सकता संख्याओं का योगफल, कारण क्योंकि किसी भी डाइस पर मैक्सिमम सिक्स नंबर आ सकता है, तो मैक्सिमम समेशन ट्वेल्व हो सकता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इस पर कुछ क्वेश्चन करेंगे जो आपको बताएंगे। इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, एनडीए में पूछे गए हैं, तो आइए उनको हम देखते हैं। चलो क्वेश्चन बताने से पहले थोड़ा सा एक चीज़ और रिपीट कर दे रहे हैं। जैसे अगर हमने कहा अंकों का योगफल पाँच आ जाए, यानी जो डाइस के ऊपर नंबर आ रहे हैं, जैसे एक डाइस पर वन आ गया, पता चला दूसरे डाइस पे चार आ गया, तो अंकों का योगफल पाँच आ रहा है। तो इस बात की क्या प्रायिकता, सवाल का पैटर्न देखेगा। अब यहां पर हम एनडीए के दो सवाल लेंगे, लेकिन इसके बाद थोड़ा सा इसको समझा दें। जैसे मैंने कहा अंकों का योगफल दो, सुन लो प्रश्न क्या होता है, दो डाइस को एक साथ फेंका जाता है, दोनों पासों के ऊपर आने वाली संख्याओं का योगफल पांच होने की प्रायिकता क्या है, Probability क्या है। तो आंसर क्या होगा, डायरेक्ट बताओ, Probability सात से कम है कि नहीं है, तो क्या करोगे, छत्तीस तो हमेशा लिखना है, छत्तीस दोनों केस में लिखना है, तो छत्तीस हमेशा लिखना है, पांच सात से कम है तो पांच सॉरी एक कम करके चार बटे छत्तीस और बाद में काट देना। यानी इस बात की प्रायिकता क्या होगी, दोनों पासों पर आने वाले अंकों का योगफल, आने वाले जो नंबर हैं उनका सम क्या होगा, फाइव होगा, इसकी Probability होगा। दोनों पासों पर आने वाले नंबर का जो दोनों पासों पर नंबर आ रहे हैं उनका योगफल क्या आ जाए, नौ आ जाए, इसकी Probability क्या होगी।
या मान लीजिए दस आ जाए, इसकी Probability क्या होगी, ग्यारह आ जाए, इसकी क्या Probability होगी। तो क्या करना है, छत्तीस और इसके अंश में हमेशा ऐसा लिखना है जिससे इसके साथ जोड़ने पे तेरह आ जाए। इसको सॉल्व करेंगे एक बटे अट्ठारह, ये इस बात की Probability होगी दोनों डाइस पर फेंकने पर नंबर का समेशन इलेवन आने Probability. अच्छा, कभी-कभी ऐसा हो जाएगा कि मान लीजिए मैंने ऐसा क्वेश्चन दिया, ये भी थोड़ा टफ हो जाएगा लेकिन इसको भी इजी ट्रिक से निकालना है, ध्यान रखना। मैंने कहा सम, सम का मतलब होता है योगफल, योगफल कैसा है, योगफल कैसा है, सम आ जाए। सुनिएगा क्या बोल रहा है, सुन लो जरा मेरी बात को समझना। सम का मतलब इवन। यहां पर क्वेश्चन में कहा जा रहा है दो डाइस को फेंका जाता है और दोनों डाइस को फेंकने पर जो नंबर आ रहे हैं दोनों डाइस पर, उनका योग एक सम संख्या हो। तो ये इतना आसान नहीं। जैसे अगर मैंने कहा योगफल दस हो तो समझ में आ जा रहा है, योगफल कह रहा है कि चार आए तो ये समझ में आ रहा है, लेकिन कह रहा है कि अंकों का योगफल यानी जो नंबर आ रहा है, जो संख्याओं का जो संख्या आ रही है दोनों डाइस पर, उनका योगफल एक सम संख्या है। तो परेशान बिल्कुल नहीं होना है। आपको मालूम है सम संख्या कौन कौन सी, इसके लिए भी ट्रिक है, ध्यान रखना है, डायरेक्ट ट्रिक से करना है, कुछ नहीं करना है। इस तरीके से क्या करना, अंकों का योगफल सम आ जाए, क्या करोगे, सम क्या क्या होता है, जीरो सम होता है, जीरो कभी हो ही नहीं सकता, जीरो सम होता है, लेकिन दोनों डाइस पर मिनिमम मिनिमम वन आता है। तो सम जो जो हो सकते हैं, दो सम बढ़ाओ चार, और ये छह और आठ और दस और बारह और चौदह नहीं हो सकता, सात सात तो ना है, बस ये हो गया, ये हो सकता है सम। यानी दो डाइस को फेंकने पर दोनों अंकों का योगफल, दोनों संख्याओं का योगफल एक सम संख्या आएगा, वो ये पॉसिबिलिटी है। तो आप एक ट्रिक बता दें, इसमें हमेशा क्या किया करो, जो हम बता रहे हैं उस पर ध्यान देना। इसके आंसर लिखना चाहते हैं, आंसर हम यहाँ पे लिखेंगे। थोड़ा सा एक काम कर लिया करो, इस आंसर में बटे में हमेशा छत्तीस लिखना है। अब इसके अंश में क्या लिखना है, तो ये बताओ, जब आप जो अभी ट्रिक बता रहे थे छत्तीस के अंश में जो लिखते थे उस पर ध्यान देना। तो जब अंकों का योगफल दो आया तो अंश में क्या लिखते थे, एक, इसमें तीन, क्योंकि चार एक से कम मतलब सात से कम है, और ये पांच, इधर सात ऊपर चला गया पांच, इधर तीन, इधर एक। अब इन सबको जोड़ दिया करो, तीन और एक चार और पांच नौ, नौ और पांच चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, यानी ए अट्ठारह कम अट्ठारह, अट्ठारह दूनी ये हो गया एक बटे दो। अगर मैंने कहा दो डाइस को फेंकने पर अंकों का योगफल जो है आठ से अधिक आ जाए, इसकी क्या Probability, तो क्या होगा नौ दस ग्यारह बारह। तो आंसर कैसे लिखोगे, आंसर हमेशा बटे में क्या होगा, छत्तीस होगा। और ये जो अंश में लिखते थे, जो ट्रिक बताई थी छत्तीस मत देखो, जो अंश में लिखते थे उसको लिखो। अंकों का योगफल नौ आएगा तो अंश में क्या लिखते थे, ये सात से बड़ा है तो चार लिखो। और यहाँ पे क्या लिखते थे, ये तीन, ऐसा लिखना अंश में, और इधर दो और इधर एक, तो सबको जोड़ के लिखो, चार और तीन सात, आठ सात दो नौ, नौ एक दस, दस यानी दो पंजे दस, दो एकम दो, दो अट्ठा सोलह, पाँच बटे अट्ठारह इसका आंसर आएगा। तो अब हम एनडी के वो दो क्वेश्चन देखते हैं जो कि इसी कॉन्सेप्ट सर हैं। तो चलिए आइए उन क्वेश्चन को देखता। क्या लिखा है, एनडीए फर्स्ट 2018 में पूछा गया है, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम के बच्चों के लिए लिखा गया है। Two fair dice are rolled, what is the probability of getting a sum of seven. दो निष्पक्ष पासों को एक साथ फेंका जाता है और क्वेश्चन में कह रहा है उन पर योगफल सात आने की प्रायिकता। अरे तुरंत आंसर बताओ यार, कौन सा ऑप्शन है, कितना चाहिए योगफल सात, तो बताओ क्या होगा। सात तो दोनों तरीके से आ जाता है, सात से कम सात के बराबर, तो सात दोनों तरीके से निकाल, छह मतलब छत्तीस तो हमेशा बटे में लिखना ही है, और यहां पे ऐसा लिखो ये सात के बराबर है, सात के बराबर हो, सात से बड़ा हो, दोनों ट्रिक से निकल। यहाँ पे चाहो तो इसमें एक कम करो या ऐसा लिखो इसमें जोड़ने पर इन दोनों को तेरह हो जाए, तो एक देखो तुरंत आ गया आंसर, यानी आंसर हो गया one by six B part. ये आपका एनडीए सेकंड 2019 में, जो अभी 2019 में 17 नवंबर को एग्जाम हुआ था, उसी का क्वेश्चन है। इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में लिखा है, तो जरा देख लेते, पढ़ लेते हैं, इंग्लिश में पढ़ लेते हैं पहले। Two dice are thrown simultaneously, what is the probability that the sum of the numbers appearing on them is a prime number. Hindi में पढ़ो, दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं, इस बात की प्रायिकता क्या है कि उन पर प्रकट होने वाली संख्याओं का योगफल एक अभाज्य संख्या। तो अभाज्य संख्या बहुत इजी तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व होगा। दो डाइस को फेंका जा रहा है, लूडो से दो डाइस को फेंका जा रहा है और दोनों डाइस के ऊपर कुछ नंबर शो हो रहा है, संख्या शो हो रही है, उन दोनों संख्याओं का योगफल एक अभाज्य संख्या। जैसे हमने अभी बताया था सम संख्या हो, तो वैसी अभाज्य संख्या पहले एक लिस्ट बनाओ, क्या क्या होती है। दो को पहली अभाज्य संख्या माना जाता है, दो तीन पांच सात और नौ नहीं होगा, ग्यारह तेरह तो नहीं होगा क्योंकि बारह से ऊपर नहीं जा पाएगा ना। अब क्या कहा था आंसर में, क्या बोला था मैंने इस टाइप के सवाल में, आंसर में छत्तीस लिखोगे और जब अंकों का, जब दोनों संख्याओं का योगफल दो आएगा उसकी Probability के लिए क्या लिखते थे, छत्तीस एक, तो ये नहीं लिखना, ये मत लिखो और केवल अंश लिखो। तो अंश लिखोगे एक और यहां पर लिखोगे दो, यहां पर लिखोगे चार, समझ गए होंगे, यहां पर लिखोगे छह और ये सात से ऊपर चला गया तो यहां पर लिखोगे दो, तो यहां पर कितना होगा, जोड़ो एक और दो तीन, तीन और चार सात, सात और छह तेरह, तेरह और दो पंद्रह, यानी तीन पंजे पंद्रह, तीन कम तीन, तीन दूनी छह, जिस कारण पांच बटे बारह। देखो कितनी जल्दी आंसर आ गया, ए पार्ट इसका आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको और भी ट्रिकें बताई जाएंगी, तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा क्या ये आप ट्रिक पहले से जानते थे और आपको ये ट्रिक कैसी लगी, कमेंट कीजिए और हमें बताइए।